नमस्कार बच्चों, मैथ्स की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत है। तो कल जो चीज़ें हमने डिस्कस की थी वो आपकी हमने डिस्कस की थी haryana cet exam के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो हरियाणा जो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो हरियाणा में अभी भी बहुत सारे एग्ज़ाम आने हैं आपके, जो नेक्स्ट मंथ रहेंगे वो रहेगा आपका पटवारी का, ठीक है, कैनाल पटवारी का, पटवारी हो गया, कैनाल पटवारी हो गया, ठीक है। और फीमेल के लिए जो आपका एग्ज़ाम आना है वो आपका रहेगा दुर्गा शक्ति का, दुर्गा शक्ति। और एक एग्ज़ाम जो आपका अभी कैंसिल हुआ था वो री एग्ज़ाम आपका हो रहा है ग्राम सचिव का। तो इनके लिए भी जो आपका क्वेश्चन है वो Time and Work के जो हैं वो भी आपके सबसे इम्पोर्टेंट में है, क्योंकि कल भी मैंने आपको बताया था एक से दो क्वेश्चन आपके हमेशा मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो Time and Work में कल हमने जो चीज़ें डिस्कस की थी वो थी आपकी टाइप वन, और टाइप वन में मैंने आपको जो चीज़ें डिस्कस करवाई थी वो आपको करवाई गई थी फॉर्मूला बेस्ड, ठीक है। तो एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, जिन्होंने नहीं देखा है वो कल एक बार बेसिक लेक्चर देख लीजिएगा। उसके आगे को हम लोग लेके चलते हैं, ठीक है। तो टाइप वन में भी मैंने कुछ एक चीज़ें बताई थी कि जो चीज़ या जो क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम रखें तो वो जो चीज़ें हैं वो आज हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो टाइप वन में जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे, कल जो हमने किए थे वो बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चंस थे। आज जो कल मैंने आपको एक बताया था कि एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आता है, एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आता है, तो वो कंफ्यूजिंग क्वेश्चन क्या है, वो क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं भी। जैसे मैं कहूं कि दो सौ बंदूकें, दो सौ बंदूकें दस घंटे में बारह सौ आदमियों को मार देती है। दो सौ बंदूकें दस घंटे में बारह आदमियों को मार देती हैं। ये बारह सौ आदमी हैं भी, ठीक है। तो बारह सौ आदमियों को मार देती है। <clears throat> तो बताओ चार सौ बंदूकें, चार सौ बंदूकें बीस घंटे में कितने आदमियों को मारेगी? बारह सौ मैन है, ठीक है। तो यहां पे जो कंफ्यूजन होती है वो कंफ्यूजन होती है वर्क यानी कि डब्ल्यू वन में और एम वन में। और वर्क कैसे डिफाइन करना है ये कल भी मैंने आपको बताया था। वर्क होगा जो काम हो रहा है, वर्क क्या होता है? जो काम हो रहा है। और एम वन क्या होगा? जो काम कर रहा है, ठीक है, तो यहीं से चीजें डिफाइन होंगी। ये जरूरी नहीं है किसी के साथ अगर मैन लगा दिया जाए तो इसको मैं कैटेगराइज करूंगा एम वन, ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो ये क्या कहता है, अभी 200 बंदूकें जो हैं वो 10 घंटे में 1200 आदमियों को मार देती हैं। यानी यहाँ पे बंदूकें जो हैं वो काम कर रही है किसको, 1200 आदमियों को मारने का। तो जो यहाँ पे वर्क हो रहा है वो हमारे पास क्या होगा, 1200 मैन, और जो काम कर रहा है वो क्या होंगी, वो होंगी 200 बंदूकें। तो ये दो चीजें ही आपकी कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं, तो थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। काम हो क्या रहा है और काम कर कौन रहा है। यहाँ काम 1200 आदमियों को मारने का हो रहा है और करने वाले कौन है, 200 बंदूकें हैं। तो ये W1 होगा और ये क्या होगा, M1 होगा। अब जो क्वेश्चन की सीक्वेंस रहेगी वो फॉर्मूला बेस्ड ही रहेगी और फॉर्मूला बेस्ड के अकॉर्डिंग चीजें क्या रहती है, कल भी मैंने बताया था, एक बार फिर से लिख देता हूँ। W1 upon में M1 D1 H1 is equals to W2 upon में M2 D2 H2। तो ये फॉर्मूला था और इसमें क्या सिखाया था, जो चीज गिवन है वो रखो, जो नहीं गिवन उसको हम छोड़ देंगे। तो W1 कितना है, W1 हम लिखेंगे 1200 और M1 कितना है, M1 है मेरे पास 200 और इनटू में H1 कितना है 10, ये बराबर है W2 हमें निकालना है, यहाँ पे रहेगा 400 और यहाँ पे क्या रहेगा 20। ठीक है, तो ये कैंसिल आउट हो गया 2 पे, ये कैंसिल आउट हो गया कितने पे, 2 पे, तो ये 2 और 2 4, तो 12 चौके कितना हो जाएगा 48। तो जो दूसरी बंदूकें हैं वो कितने आदमियों को मार पाएंगी, 4800 आदमियों को, और ये 4800 मैन, और यही मेरा क्या रहेगा आंसर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि कंफ्यूजन होती है। तो ये जो चीज है ये आपका रहेगा काम करने वाला और ये जो होगा ये आपका क्या है, काम होने वाला। ठीक है, तो ये क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा, जिसको नहीं समझ आया एक बार दोबारा देख लीजिएगा, और अगर कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। ठीक है, इसके बाद है चीजें फॉर्मूला बेस्ड ही, लेकिन कई बारी चीजें स्किप कर दी जाती हैं। <clears throat> जैसे क्वेश्चन क्या होगा, 10 आदमी 2 दिन में 5 घंटे काम करके 2/7 काम कर देते हैं, 2/7 काम कर देते हैं। तो बताओ 15 आदमी कितने दिन में 10 घंटे काम करके शेष काम कर देंगे। शेष काम यानी रिमेनिंग वर्क, ठीक है। तो अब यहाँ हमारी आदत क्या रहती है, हम लोग जो वर्क है, वर्क है इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, वन, ठीक है। तो जो काम हो चुका वो तो है मेरे पास टू बाई सेवन, और जो रिमेनिंग वर्क आएगा वो मुझे कैसे मिलता है, रिमेनिंग वर्क मुझे कैसे मिलता है, one minus two by seven, और एलसीएम लेके अगर माइनस करेंगे तो seven minus two by seven, तो ये मुझे क्या मिलता है, फाइव बाई सेवन, ठीक है। तो ये फ्रैक्शन रहता है। तो पहली चीज तो हमेशा ध्यान रखो कि अगर आप क्वेश्चन को फ्रैक्शन वैल्यू से सॉल्व करोगे तो हो सकता है कहीं ना कहीं कैलकुलेशन करनी पड़े। तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो क्या करनी है, आप क्या हो जाओ भाई, फ्रैक्शन फ्री हो जाओ, यानी भिन्न मुक्त हो जाओ। अब वर्क को हमने वन लिया, क्यों ना वर्क को मैं सात ही ले लूं, तो ये सात से सात मेरा कैंसिल हो गया, तो जो वर्क हो चुका है वो कितना आ गया, दो, और रिमेनिंग वर्क मेरे पास कितना आ गया, पांच, ठीक है। क्यों टोटल काम मैंने कितना मान लिया था, सात मान लिया था, तो सात में से अगर दो काम हो चुका है तो रिमेनिंग वर्क मेरे पास कितना आ गया, पांच आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास बेनिफिट क्या रहेगा कि ये जो चीजें जो आपकी फ्रैक्शन में थी वो फ्रैक्शन वाली चीजें क्या हो गई, सॉल्व हो गई। कैंसिल आउट वहां पे भी हो जाएंगी, पर वहां पे हो सकता है कहीं ना कहीं आप क्रॉस मल्टीप्लाई करने में कोई ना कोई गड़बड़ कर दो, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या चाहते हैं, आप पहली टर्न में ही क्या हो जाओ भाई, फ्रैक्शन फ्री हो जाओ, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को करते हैं अभी, देखो दो काम दस आदमी दो दिन में पांच घंटे में बराबर है शेष काम, शेष काम कितना रह गया, पांच, पंद्रह गुणा में डी टू गुणा में दस। तो डी टू अगर मुझे चाहिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो डी टू को ऊपर ले आते हैं, बाकी सारी चीजें इधर आ जाएंगी। तो डी टू बराबर किसके आ गया, पांच गुणा में दस गुणा में दो गुणा में पांच अपॉन में पंद्रह गुणा में दस गुणा में दो, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया आपका, ठीक है, पांच तीन पे, तो डी टू कितने आ गए आपके पास, फाइव बाई थ्री, यानी one two by three days, ठीक है। तो ये मेरा क्या है, ये मेरा आंसर आ चुका है भाई, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन में समझाने वाली बात क्या थी, फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला सेम है, जितने भी क्वेश्चन आपने अभी तक किए हैं वो सबने हमने क्वेश्चन जो रहेगा वो आपका फॉर्मूला क्या रहेगा, सेम रहेगा। बस चीजें कहाँ पे अलग हो जाती हैं भी, वैल्यू को लेट करने में कुछ एक चीजें आपकी अलग हो जाती हैं। तो यहाँ पे अगर मान लो टू बाई थर्टीन होता तो वर्क को क्या लेट कर लेते हैं हम लोग, तेरह मान लेंगे, ठीक है। थ्री बाय एट होता तो मैं वर्क को क्या मान लेता, एट मान लेता। आठ से आठ फिर कैंसिल हो जाएगा, आठ में से अगर तीन काम हो चुका तो जो शेष काम होगा वो कितना बच जाएगा, पाँच बच जाएगा, ठीक है। अगर मान लो वर्क होता मेरे पास थर्टीन बाय सेवनटीन, तो हम लोग वर्क को कितना मान लेंगे, सत्रह। तो सत्रह में से तेरह काम हो चुका तो बचेगा कितना, चार काम। यानी कैलकुलेशन को थोड़ा सा आसान बना देंगे हम लोग, ठीक है। और वो कैलकुलेशन कैसे होगी, जब आप क्या हो जाओगे, फ्रैक्शन फ्री हो जाओगे, ठीक है। तो ये फिलहाल आपका टाइप वन कंप्लीट होता है अभी यहाँ पे। तो जितने फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो आपके इसी के रिगार्डिंग रहते हैं। इसके बाद जो चीजें आती हैं वो आपकी रहती हैं टाइप नंबर टू की। वो किसकी रहती हैं, टाइप नंबर टू की, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन आपको किस प्रकार मिलता है, मैं अगर लिखूं कि भाई ए किसी कार्य को दस दिन में कर देता है, ठीक है, बी किसी कार्य को पंद्रह दिन में कर देता है, और आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछता है तो बताओ ए और बी मिलकर उस कार्य को कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो ये है आपके पास टाइप नंबर टू। यहाँ पे सिंगल सिंगल यूनिट गिवन होंगी ए और बी में, तो यहाँ पे फॉर्मूला तो लगेगा नहीं। फॉर्मूला क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि मुझे सिर्फ क्या दे रखे हैं, डेज दे रखे हैं, सिर्फ डेज गिवन है। ना तो मुझे ये बताया गया कि ए कितने हैं, ए अकेला भी है या पूरा का पूरा ग्रुप है, ना ही मुझे ये बताया गया कि बी अकेला है या ये भी पूरा ग्रुप है, और वर्क कितना करवाना है, काम कितना करवाना है, मुझे ये भी नहीं बताया गया। तो इसलिए ये फॉर्मूला बेस से नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग चीजें कैसे करेंगे सॉल्व, वो देखिए। सबसे पहली चीज भाई, ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी किसी काम को पंद्रह दिन में करता है। तो हम लोग सबसे पहली चीज क्या फाइंड आउट करते हैं, हम लोग वो काम ही पता कर लेते हैं, ठीक है, जो हमें इनसे करवाना भी है और ये लोग करते भी हैं। तो बेस्ट चीज क्या रहती है, दोनों से सेम काम करवा लेते हैं, ठीक है। तो पहला स्टेप जो आपको हमेशा करना है वो क्या लेना है, इन दोनों का क्या ले लो, एलसीएम। और एलसीएम से मुझे क्या मिलता है, काम मिलता है, ठीक है। एलसीएम यानी कि लघुत्तम, एक ऐसी संख्या जो दी गई संख्याओं से क्या होती है, भाग होती है, ठीक है। तो दस और पंद्रह इनका एलसीएम कितना आ गया आपका, तीस। तो ये मेरा क्या हो गया, काम हो गया, ठीक है। और सेकंड जो चीज आपको निकालनी होती है वो निकालनी होती है एफिशिएंसी। कल भी मैंने आपको बताया था, अगर आपको किसी व्यक्ति से काम करवाना है तो उसकी क्षमता आपके पास होनी चाहिए। तो हम लोग यहाँ किससे काम करवाना चाहते हैं, ए और बी दोनों साथ में करेंगे तो दोनों की एफिशिएंसी तो मेरे पास होनी चाहिए ना, भाई एक दिन में ये लोग मैक्सिमम कितना काम कर सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए एक फॉर्मूला है, बाकी आगे जरूरत भी नहीं पड़ेगी, सिर्फ समझने के लिए आप लिख लो। वर्क जो होता है, work is equals to days इनटू में एफिशिएंसी। ये आपको रखना है याद। काम जो है वो बराबर होता है दिन गुणा में क्षमता, ठीक है। बाकी इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, हम लोग चीजें डायरेक्ट सीखते हैं। देखो डेज मेरे पास है, वर्क मेरे पास आ गया, और यहां हम लोग क्या लिखेंगे, एफिशिएंसी। एफिशिएंसी यानी क्षमता। ए जो है वो 30 काम को कितने दिन में कर देता है, 10 दिन में, तो भी डेली कितना काम करता होगा, 3 करता होगा। बी जो है वो 30 काम को कितने दिन में कर देता है, 15 दिन में, तो डेली कितना करता होगा, 2 करता होगा। जिसको ये चीज़ समझ आई बहुत बढ़िया, जिसको नहीं आया हम लोग फॉर्मूले से भी निकाल के दिखा लेते हैं। भी देखो वर्क मेरे पास कितना था, 30 था कि वर्क था मेरे पास 30, एक ही एफिशिएंसी चाहिए, तो एफिशिएंसी क्या होगी, वर्क अपॉन में डेज। तो वर्क मेरे पास आ गया, ए कितने दिन लेता है, 10 दिन लेता है, तो इसको काटूंगा तो मुझे ए की एफिशिएंसी मिल गई कितनी, 3। और इसी तरीके से हम लोग बी की निकाल देंगे। टोटल वर्क तो मेरे पास 30 ही था, पर बी जो है वो लेता कितने दिन है, 15 दिन, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आ गई, 2 आ गई। तो आप फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो और विदाउट फॉर्मूले आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से मुझे पता चल गया ए की एफिशिएंसी 3 है और बी की एफिशिएंसी कितनी है, 2 है। अब देखो क्वेश्चन में काम किससे करवाना चाहते हो, आप चाहते हो भी ए और बी से काम करवाऊं, ठीक है। तो ए और बी अगर मिलकर काम करेंगे तो दोनों की एफिशिएंसी कितनी हो गई, 5 हो गई। क्यों, ए की तो 3 है और बी की कितनी है, 2। अगर दोनों मिलकर काम करेंगे तो एफिशिएंसी क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। तो ए और बी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, 5, और आपके पास काम कितना था, 30 काम था, तो डेज कितने लग जाएंगे, डेज की अगर हम बात करें तो 30 काम को करना है किस क्षमता से, 5 की क्षमता से, तो आपका आंसर कितना आ गया अभी, दोनों मिलकर काम कर देंगे कितने में, 6 दिन में, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो एक क्वेश्चन मैं दे भी देता हूं, अगर आप क्वेश्चन ट्राई करना चाहते हो तो एक क्वेश्चन मैं लिख देता हूं। ए किसी कार्य को 8 दिन में करता है, बी किसी कार्य को 12 दिन में करता है, 8 दिन में करता है, ये 12 दिन में करता है, तो बताओ ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे। ये क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, ये क्वेश्चन ट्राई कर लेना। इसमें मेन जो चीज रहेगी आपकी वो रहेगी फर्स्ट स्टेप और सेकंड स्टेप, ये आपको हर बार करना है। पाइप एंड सिस्टर्न में भी पहले हमें एलसीएम लेकर वर्क निकालना पड़ेगा और सेकंड स्टेप किसी से भी अगर काम करवाना है तो देखो सीधी सी बात है, एफिशिएंसी तो हमें चाहिए ही चाहिएगी, तो सेकंड स्टेप एफिशिएंसी निकालनी है, ठीक है। तो टाइप 2 को आगे लेकर चलते हैं, एक क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं। तो अभी तक तो जो हमने सीखा वो था 2 यूनिट का क्वेश्चन, इसी में क्वेश्चन पूछा जाता है 3 यूनिट का। 3 यूनिट कैसे, मैं कह दूं ए किसी काम को करता है 6 दिन में, बी किसी काम को करता है आठ दिन में, सी किसी काम को करता है बारह दिन में। तो क्वेश्चन पहला क्या पूछ सकता है, बी ये लोग तीनों मिलकर कितने दिन में कर देंगे। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, ए और बी मिलकर कितने दिन में कर देंगे। तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, बी और सी मिलकर कितने दिन में कर देंगे। और चौथा क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, सी और ए मिलकर कितने दिन में कर देंगे। तो ये चार क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछे जा सकते हैं, वन टू थ्री एंड फोर। ठीक है, तो पहला स्टेप कभी हमने सीखा है, पहला स्टेप हमें क्या मिलता है, एलसीएम लेना पड़ेगा हमें किसका, छः आठ और बारह का। तो इनका एलसीएम कितना आ चुका है, इनका एलसीएम आ चुका है चौबीस। और ये एलसीएम हम क्यों लेते हैं, हम एलसीएम इसलिए लेते हैं ताकि मुझे क्या मिले, काम मिले। ठीक है, इसके बाद हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए भाई एफिशिएंसी, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है हमारे पास। क्या चाहिए, एफिशिएंसी हमें चाहिए। ठीक है, तो फॉर्मूला मैं फिर से लिख देता हूँ, जिसको फॉर्मूले से करना है, work is equals to days into में एफिशिएंसी। तो अगर एफिशिएंसी निकालनी है तो वर्क अपॉन में डेज, ये क्या मुझे मिल जाती है एफिशिएंसी, यानी कि काम बटे में दिन। ठीक है, तो यहाँ देखो डायरेक्ट करने की कोशिश करते हैं, ए ने 24 काम को करने में कितने दिन लिए, 6 दिन लिए, तो भी ए की एफिशिएंसी कितनी आ चुकी, चार। बी ने 24 काम को करने में कितने दिन लिए, आठ दिन लिए, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आ चुकी है, तीन। सी ने 24 काम को करने में 12 दिन लिए, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आ चुकी है, दो। हर एक की एफिशिएंसी आ गई, ए की चार, बी की तीन और सी की दो। फॉर्मूले से निकालना चाहते हो, फॉर्मूले से मैं निकाल के दिखा देता हूँ। ए जो होगा, काम कितना है, 24, डेज कितने हैं, सिक्स, तो 24 बाई सिक्स आपको क्या देगा, फोर। बी की निकाल के देख लेते हैं, 24 अपॉन में एट कितनी आ गई भाई, तीन आ गई, और सी की कितनी आ गई, 24 बाई ट्वेल्व यानी दो। ठीक है, तो ये चीज़ें रहेंगी आपकी किसमें, फॉर्मूला बेस्ड में, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप चीज़ें डायरेक्ट निकाल सकते हो, तो डायरेक्ट ही करना है। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। सबकी एफिशिएंसी हमारे पास आ गई, अब हम काम करवाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, तीनों से मिलकर काम करवाना है। तीनों मिलकर अगर काम करेंगे तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, फोर प्लस का थ्री प्लस का टू, ठीक है, यानी कितनी हो गई, नाइन। ये नाइन एफिशिएंसी है। अभी काम करवाना बाकी है, काम कितना है, चौबीस, तो कितने दिन लग जाएंगे भाई, चौबीस बटे में नौ, आठ बटे में तीन, यानी कि दो से ही दो बटा तीन दिन। ये मेरा आ चुका है पहला आंसर। ठीक है, अगर तीनों मिलकर काम करेंगे तो तीनों मिलकर करेंगे तो तीनों की एफिशिएंसी मैंने जोड़ दी, एफिशिएंसी मेरे पास आ गई नौ। इसके बाद काम था मेरे पास चौबीस, और चौबीस करना किस क्षमता से है, नौ की क्षमता से, तो मैंने तीन से काट दिया, तीन आठे चौबीस, तीन तिया नौ, बाद में फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया। इसके बाद क्वेश्चन आता है ए और बी। अब काम करवाना है सिर्फ ए और बी से, इसका मतलब सी का कोई रोल नहीं है, सी काम कर ही नहीं रहा, तो काम तो वही चौबीस ही होगा, परंतु ये करवाना किससे है, ये करवाना है ए और बी से। तो ए और बी को हम लोग जोड़ देते हैं, ए और बी को अगर हम जोड़ेंगे तो एफिशिएंसी कितनी आ गई, चार और तीन सात, तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन, तो ये हो गया थ्री थ्री बाई सेवन। अगला काम किससे करवाना है, अगला करवाना है बी और सी से। इसका मतलब अब की बार ए का कोई रोल नहीं है, तो ए काम नहीं करना चाहता तो हम लोग नहीं करवाएंगे भाई। ठीक है, तो काम तो चौबीस ही करना है, लेकिन कर कौन रहा है इस बार, सिर्फ बी और सी। ये देखो यहाँ गिवन भी है, तो बी और सी की एफिशिएंसी जोड़ देते हैं, तीन और दो पाँच, फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, इसके बाद काम किससे करवाना है, सी और ए से करवाना है। ठीक है, काम किससे करवाना है, सी और ए से करवाना है। इस बार बी का कोई रोल नहीं है, तो बी की एफिशिएंसी छोड़ देते हैं, तो कितनी हो गई ट्वेंटी फोर, और एफिशिएंसी किसकी जोड़ेंगे, सिर्फ सी और ए की, तो ए की चार है, सी की कितनी है दो, तो चार और दो छः, तो चौबीस बटे में छः कितना आ गया, फोर डेज। ठीक है, चार दिन आ गया। तो ये चीजें हैं। तो ये थ्री यूनिट का क्वेश्चन है। इससे पहले जो हमने सीखा था वो टू यूनिट का क्वेश्चन था, और तीन यूनिट में कितने टाइप से ये क्वेश्चन पूछ सकता है वो हर एक टाइप मैंने आपको बता दी है। ठीक है, तो क्वेश्चन को एक बार देख लेना, समझ लेना अच्छे से। ठीक है, कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इसका एक क्वेश्चन मैं दे देता हूं प्रैक्टिस के लिए, वो आप प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, क्वेश्चन मैं यहां लिख देता हूं। क्वेश्चन क्या है थ्री यूनिट का, ए किसी काम को बारह दिन में, बी किसी काम को पंद्रह दिन में और सी किसी काम को बीस दिन में कर सकता है। ए बारह दिन में, बी पंद्रह दिन में, सी बीस दिन में। तो बताओ अगर ये तीनों मिलकर करें तो कितने दिन में, ए और बी मिलकर करें तो कितने दिन में, बी और सी मिलकर करें तो कितने दिन में, बी और सी मिलकर करें तो कितने दिन में, और फोर्थ रहेगा आपका सी और ए मिलकर अगर करें तो कितने दिन में काम समाप्त होगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है आपके पास, इसको आप चेक कर लीजिएगा भाई। ठीक है, कॉन्सेप्ट मैंने पीछे लिखा है, अगर किसी को कोई डाउट हो तो दोबारा पूछ लेना भाई। ठीक है, तो इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आता है एफिशिएंसी माइनस करने का। कैसे है, टाइप टू का ही। ए और बी मिलकर किसी काम को कर देते हैं आठ दिन में, ए किसी काम को कर देता है बारह दिन में, तो बी अकेला इस कार्य को कितने दिन में करेगा। ठीक है, तो पहला स्टेप हमारा क्या रहेगा, एलसीएम कितना आया हमारे पास, आया ट्वेंटी फोर, एफिशिएंसी यहाँ पे आ गई थ्री और यहाँ पे कितनी आई टू। ठीक है, अब देखो काम किससे करवाना है, आप काम करवाना चाहते हो सिर्फ और सिर्फ बी से, तो हमें क्या चाहिएगा, बी से अगर काम करवाना है तो बी की एफिशिएंसी चाहिएगी। ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है, तीन, अकेले ए की एफिशिएंसी कितनी है, दो, तो ए प्लस बी की अगर एफिशिएंसी तीन है, ए की दो है, तो बी की कितनी आ गई, थ्री माइनस टू यानी कि वन। तो बी की क्षमता एक है, काम कितना है चौबीस, तो कितने दिन लग जाएंगे भाई, चौबीस बटे में एक यानी कि चौबीस दिन। तो ये हमारा आंसर आ चुका है, बी कितने दिन में कर देगा उस कार्य को, चौबीस दिन में कर देगा। तो यहां पे देखो एफिशिएंसी हमें क्या करनी पड़ी, एफिशिएंसी हमें क्या करनी पड़ी, माइनस करनी पड़ी, यानी कि सब्ट्रैक्ट करनी पड़ी। और वो करनी क्यों पड़ी, क्योंकि मुझे सिर्फ एफिशिएंसी चाहिए थी किसकी, बी की। ठीक है, तो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। ए और बी किसी कार्य को करते हैं बारह दिन में, बी किसी कार्य को करता है बीस दिन में, तो ए उस कार्य को कितने दिन में करेगा। अब आपको ए की एफिशिएंसी चाहिए तो एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम हमारे पास कितना आएगा, सिक्सटी, ये हो गया हमारे पास पांच, ये हो गया हमारे पास तीन, दोनों की मिलाकर एफिशिएंसी कितनी है, पांच, बी की कितनी है, तीन, तो इसका मतलब ए की एफिशिएंसी कितनी है, दो। काम कितना था, काम है भाई सिक्सटी, ए की एफिशिएंसी कितनी है, दो है, तो कितने दिन में कर देगा, तीस दिन में।
ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो जिससे काम करवाना है उसकी एफिशिएंसी हमें निकालनी पड़ेगी और वो हमने कैसे निकाली, माइनस करके। ठीक है, तो ये था आपके पास दो यूनिट का क्वेश्चन। इसमें तीन यूनिट का क्वेश्चन भी आता है, एक तीन यूनिट का क्वेश्चन भी देख लेते हैं। ए प्लस बी प्लस सी किसी कार्य को करते हैं छह दिन में, छह दिन में, ठीक है। ए ए कर देता है बारह दिन में और बी करता है बीस दिन में। तो आपसे पूछा गया तो बताओ अकेला सी कितने में करेगा, अकेला सी। इसके साथ क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है ए प्लस बी कितने में करेंगे, बी प्लस सी कितने में करेंगे और सी प्लस ए कितने में करेंगे। ठीक है, तो पैटर्न आपका सेम रहेगा। सबसे पहला स्टेप हमें क्या लेना है, एलसीएम। छः बारह बीस का एलसीएम कितना आ गया, साठ। A plus B plus C की एफिशिएंसी दस, ए की एफिशिएंसी पाँच, बी की एफिशिएंसी तीन। सबसे पहले सी की एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। तीनों की मिलाकर अगर एफिशिएंसी दस है, ए की पाँच है, बी की तीन है, तो पाँच और तीन आठ, तो दस में से आठ गए, सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, दो आ गई। अगर एफिशिएंसी आ गई सबकी तो हम लोग कुछ भी करवा सकते हैं। अब देखो सी से काम करवाना है, एफिशिएंसी कितनी है दो, काम कितना है साठ, तो सी काम करने में कितने दिन लेगा, काम करने में कितने दिन लेगा, दिन होते हैं काम बटे में क्षमता, यानी वर्क अपॉन में एफिशिएंसी, और ये हो गया साठ बटे में दो, कितने दिन लेगा भाई, तीस दिन लेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। ए प्लस बी से काम करवाना है तो ए प्लस बी तो डिफाइन ही है, ए की एफिशिएंसी पाँच, बी की कितनी है आठ, तो कितने दिन ले लेंगे भाई, साठ बटे में आठ। ठीक है, तो ये कितने पे कट गया, पंद्रह बटे दो, तो यानी ये आ गया आपके पास साढ़े सात दिन। बी और सी, बी और सी से काम करवाना है, बी की एफिशिएंसी कितनी है तीन, सी की कितनी है दो, तो बी और सी की एफिशिएंसी टोटल कितनी आ गई पाँच, तो सिक्सटी अपॉन में फाइव कितने दिन लगेंगे अभी, बारह दिन लगेंगे। ठीक है, सी और ए मिलकर करें, सी और ए कितनी है एफिशिएंसी दस और तीन तेरह, तो सिक्सटी अपॉन में थर्टीन, तो फोर पे कटेगा फोर एट बाई थर्टीन, ये मेरा क्या है आंसर है। तो पहला आंसर आपके पास ये रहा।
दूसरा आपके पास ये रहा, तीसरा आपके पास ये है और चौथा आंसर आपके पास यहाँ पे है। ठीक है, तो ये आपके पास रहती है एफिशिएंसी सब्ट्रैक्ट करने की, यानी कुछ अलग सी पूछ लेता है और वो निकालने के लिए हमें क्या करनी पड़ती है, कंबाइन में से एफिशिएंसी को सब्ट्रैक्ट करना पड़ता है। ठीक है, तो ये हैं आपके पास आज के क्वेश्चंस। टाइप टू में एक क्वेश्चन रह गया जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका इन सब में एक हिसाब से मैं कहूँ कि जितने भी क्वेश्चन आपने किए हैं उन सब का मिक्सचर है। ठीक है, तो जो एफिशिएंसी ऐड करनी है, जो एफिशिएंसी माइनस करनी है, उन सबको मिक्स करके एक क्वेश्चन बनता है टाइप टू का। अगर ये हो गया तो टाइप टू में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये करने से पहले जितना आज करवाया है वो एक बार प्रैक्टिस कर लो, वो एक बार आप प्रैक्टिस कर लो। ठीक है, और जो कोई डाउट हो तो वो क्लियर कर लो। कल हम लोग करेंगे टाइप टू का लास्ट क्वेश्चन, टाइप टू का लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो रिवाइज करते रहिए, haryana CET के लिए पढ़ते रहिए और जो आपके फर्दर एग्जाम्स आने हैं उनके लिए पढ़ते रहिए। ठीक है, पटवारी का है, मैं एक बार बता देता हूँ फिर से, कैनाल पटवारी का है, ग्राम सचिव है, ग्राम सचिव है और फीमेल के लिए दुर्गा शक्ति है। ठीक है, दुर्गा शक्ति के एग्जाम है, तो इनके लिए पढ़ते रहिए भी। haryana CET की आपकी एक मैथ्स की पूरी की पूरी सीरीज चलाई है HSSC CET के लिए, तो उसमें आपके मैथ्स के हर एक टॉपिक कवर अप किया जाएगा। तो पहली चीज़ जो हमने उठाई है वो उठाई है अर्थमेटिक, यानी कि अंक गणित। पहले अर्थमेटिक को कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद चीज़ें कंप्लीट करेंगे किसकी, एडवांस मैथ की। ठीक है, तो टॉपिक आपका सारा कवर होगा, मेंसुरेशन हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, कल भी मैंने आपको बता दिया था। ठीक है, और जिसने पुरानी या कल वाली वीडियो नहीं देखी है वो एक बार देख के आए, क्योंकि टाइप वन उसमें था, उसके अकॉर्डिंग आज का जो है कुछ एक पैटर्न उसका करवाया है, कल वाले के ऊपर डिपेंड करता है। तो पहले वो देखो, उसके बाद इस चीज़ के ऊपर कवर अप करो। ठीक है, तो कल मिलते हैं, आज के लिए thank you.